मेरे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जब इतना हलका भाशन अगर मेरे सामने लोकसभा में करेगा तो मैं तो अपना फर्द समझता हूँ कि मैं खड़े हो करके उसका गुरोध क्यों करूँ मैंने किया और जोरदार तरीके से कि इस पांस साल के टेरियोर में तीन वार एवी एम के खिलाफ हमें लोकसभा में बात चलिए साब एवी एम भी ठीक कर देंगे लेकिन कोई मसिया मसी की तरह कोई मसिया आगया और हाथ से बैलेट से भी अगर चुराओ होने लगे तो क्या होगा जैसे चंडी करण के मेयर इलेक्शन नहुगा तो जब पूरा सिस्टम ही हाई जैक आप करना चाहते हो करना चाहते हो सारी संस्थाओं को बर्बाद कर दिया आपने तो कहां जाएगा आमाजी में यह बोट का अधिकार बड़ी मुश्किल से मिला यह बात सही है कि पुलिटिकल पार्टी इसको तैय करना पड़ेगा खाली जिम्मेदारी सिबल सुसाइटी की नहीं है और पुलिटिकल पार्टी इसको यह नहीं होना चाहिए कि सिर्फ चुनाओ जीतने के लिए हम अपनी आइडियोजी के साथ कम्प्रॉमाइज करें जब तक हम अपनी आइडियोजी पर चटान की तरह खड़े होकर के नहीं लड़ेंगे तो तब तक करनाटक और तिलंगाना जैसे रिजल्ट नहीं आई यह करनाटक में सिबल सुसाइटी के साथ मिलकर के आइडियोजी पर लड़ें तो करनाटक में संध परिवार का हिंदुत जो है वो डूम गिया वहाँ उन्होंने खुब चलाया था हनुमान जी को भी ले आए थे उनके बारे में ऐसा कहा राम को भी लाए थे लेकिन वहाँ नहीं चला तिलंगाना में नहीं चला आप जातर के एजंडा आपका बद्यप्रदेश में बदल गया उधी फ्रॉडों के बीच में जाकर के आपकी नत्मस्तक हो गए तो वहां की जंता ने कहा कि या बहुत सीधी सी बात है जब कॉंस्ट्यूशन क्लब के बाहर से निकलेंगे तो एक लोकल हलवाई की दुकान है और दूसरी नाथू सुईट जाएर सी बात है हलदी राम की दुकान कोई जाएगा बराईड के पास जाएगा तुम्हारे पास क्यों है बहुत तर्फ बात कह रहा हूं है होदा क्या है कि जो सिविल सुसाइटी के लोग जो रात दिन लड़ा रहे हैं बाफ कीजिए सियासी लोगों में बहुत कम लोग हैं उसकिसी नहीं का कि अगर कोई लड़ा रहा है आज की डेट में तो हकीकत है मैं तो बहुजन सवाज पार्टी का एंपी हूं अभी साल से इस बात को कह रहा हूं कि पार्लेमेंट के अंदर इस सेविंटींद लोग सवावें पारुक्सानिया मौजून हैं अंदर भी और बाहर अगर कोई लड़ा रहा है है अपनी कुर्बान करके तो राहुन बांदी लड़ा है अब उनकी पार्टी कितना उनके साथ अब आप यहां करनाटिक में जाकर करके महसूस किया एलक्षिन में कि हां हम मेहनत कर रहे हैं तो हमारे उसूलों पर यहां लड़ाई लड़ी जा रही है वो लड़ाई जीती वो जगती लेकिन वो काम मत परदेश में नहीं है बात सही है कि मुसल्मान आज की डेट में ऐसा चीज बन गई है कि खालिक साब मेंबर पार्लेमेंट है हमारे अबध्दुल्कालिक साब आप उपर आ यह तर आ यह स्टेज में आप ऐसे चीज बन गई है कि सबसा आसान तरीका है खाली मुसल्मान को दिखाओ और बाकी कोई खटा हल्दवानी की घटना कल घटी है किसी से छुपी नहीं है क्या हुआ है क्योंकि उत्तरा खंड की सरकार तो इस प्रोजेक्ट पे बहुत दिन से काम कर रही थी बीजे प्यार आरे से कि मैं पार्लिमेंटरियन पार्लिमेंट की लोग सबाकि एस्टीमेंट्स कमेटी का मेंबर होने के नाते हमने अबी तीन-चार महीने पहले ही Estimates Committee में रेलवेर मिरिस्टी को बुला Chairman Railway Board को बुला हमने कहा साथ रेलवेर की कितनी लेंड जो है Encrushed तो हैरत होगी कि एक लाख एकर से जादा लेंड जो है रेलवेर की Encrushed लेकिन सिर्फ एक हलदवानी में एक बस्ती गरीबों की बस्ती वाबसी भी थी तो सारी ताक्ते जो है वो Encrushment हटाने की बात करना है और ये तरीका है क्या मैं वाइलेंस के खिलाफ हूँ हर तरीकी के वाइलेंस के खिलाफ वाइलेंस is no place in a civilized society लेकिन जिस तरीके से वहाँ कल की तस्वीरे सामने आ रही है और उसके बाद जो हो रहा है हमने दिल्ली में भी देखा दिल्ली के दंगों की साजिश जहां रची गई वो भी पॉलिटिकल फायदा उठाने के लिए हुआ अब कितने बेगुना आज जेलों में हैं मुझे पता नहीं कि जिस वक्त हम यहां बात कर रहे हैं कि हल्दवादी में कितने नौजवान बेगुनाओं को केस लगा करके जेलों में ठूसा जा रहा हूँ अब तो कोड ने भी कह दिया कि यूए पीए में जो है बेल इस अन एक्सेप्शन नौट रूब वो तो हम देखी रहे हैं उमर खालिद और इन लोगों के कैसे डेट पर डेट डेट पर डेट आ रही है और इसी देश ने देखा कि किसी पर केस लग गया अगर किसी गोदी मीडिया के एंकर पर लग गया तो रात को ही हाईस्ट कोट के दरवाजे खुई जाते हैं उसको बेल जी जाते हैं इस सवाल खाली कौन जीतेगा कौन हारेगा वो नहीं लेकिन अगर इस मुल्क की सेकिंड लार्जेस्ट रिलीजियस पॉपुलेशन का एहत्माद इस मुल्क के सिस्टम पे से उट जाएगा तो वो जादा खतम ना अगर इस मुल्क में लोगों का एत्माद उनके वोट देनी की पिरक्रिया से उठ जाएगा तो इस मुल्क के लोकतंतर पे से विश्वा सुझे जाएगा और आज यही हो रहा है इवी एम की बात हो लिए हमसे कहा किसाथ आप तो इवी एम के सरी जीद काए थे क्योंकि हम इवी एम के खिलाब तक सब्सक्राइब आएगा तो उसका सेक्रेटरी जनरल होने के नाथे मेरे भी सिखनेचर उस पेटिशन पे मैंने सर्टिफिकेट लेते वक्त जब मुझे लोकसभा के एलेक्शन का सर्टिफिकेट दिया रिटेंडिंग ऑफिसन ने और बाहर जब मीडिया वाले ऐसे ही आके क्या मैंनका सबसे पहला मैं जाकर खर के अंदर मुझे मौका मिलेगा तो मैं एवी एम के विरोध में अपनी बात रख killing और मैंने रखी पारलमेंट के अंदर लोकसभा के अंदर इस पाट साल के टेरियोर में तीन वार एवियम के खिलाफ हमने लोग सबा में बात देंगे चलिए साब एवियम भी ठीक कर देंगे लेकिन कोई मसिया मसी की तरह कोई मसिया आ गया और हाथ से बैलेट से भी अगर चुराओ होने लगे तो क्या होगा जैसे चंडी गां के मेर इलेक्षिन नहुँआ तो जब पूरा सिस्टम ही हाई जैक करना चाहते हो करना चाहते हो सारी समयदाने संस्थाओं को बरबाद कर दिया आपने तो कहां जाएगा आमादी में यह वोट का अधिकार बड़ी मुश्किल से मिला मैं जादा कुछ ना कहते हुए मैं इतना ही कहुँगा अधिब भाई हायूस होने की जरूरत नहीं है इन्शाल्ला लड़ाई लड़ी जाए मुश्कित लोग कहते हैं कि साब और वैल विशेर हैं वो सब कि दाइस साब जरा हलके आप डरते नहीं आप जो जादे जजबात में रहें मैं तो परसों भी जब लाग साब मा मौझूद थे प्राइम मिनिस्टर रिप्लाई दे रहे थे हाउस के अंदर जब वो माफ कीजिए कि मेरे मुलक का प्राइम मिनिस्टर जब इतना हलका भाशन अगर मेरे सामने लोगसमा में करेगा तो मैं तो अपना फर्द समझता हूँ कि मैं खड़े हो करके उसका जरूथ क्यों करूँ मैंने किया और जोरदार तरीके से किया मैंने कर तो मैंने कल जीरो आवर में अग्साइब बड़ी मुश्किल से तो जीरो और मिला तो जीरो और में खड़ा हुआ और एक और इतिहास कल बन गया कि शायद जीरो आवर का शॉर्टेस्ट टाइम का रिकॉर्ड भी दानिशेली के नाम कल चला गया मैंने सिर्फ इतना कहना शुरू किया कि साथ सभापती मौदे इस देश में हेट स्पीचिस बहुत हो रही है हेट स्पीचिस के खिलाब कानून सक्त कानून बनना चाहिए और सम्मिधार निर्माताओं ने जब सम्मिधार बना रहे थे उन्होंने यह सोचा भी नहीं होगा और मेरा माइक ओफ कर दिया क्योंकि वह समझ गए कि जो मैं कहने जा रहा था अगला सेंटेस्ट वह मैंने कहा लेकिन वह माइक पर नहीं कहा लेकिन आवाज इतनी थी कि वह सुन सब नहीं लिया कि जब देश का सम्मिधार लिखा जा रहा था तो सम्मिधार निर्माता उन्हें कभी इस खाम में भी नहीं सोचा होगा कि इस सदन के अंदर आकर के इलेक्टिव रिप्रेजेंटेटिव मेंबर लोग सबाजों हैं यहां पर गाली दे तो यह भी रिकॉर्ड पे जाने के लिए ले जाने के हैं अब हालब जब पार्लेमेंट के अंदर यह हो जाएं कि आप अपनी बात भी ना कह सके बाइक आप कर दिया जाएं जब रिटर्निंग ऑफिसर जो है वेलग पेपर जो है वो खराब करके चुदा तो क्या बच्चा क्या है कि लड़ाई लंबी है लड़ाई लड़नी पड़ेगी और इंशादला हम लोग त्यार है आने वाले वक्त में मायूस होने जरूरत बिल्कुल नहींदेपाएं इंशादला इमानदारी से लड़ाई लड़ी जाएगी बहुत शुक्रिया क्या क्या ना